Konnichiwa minasan. So welcome back to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं आपका minna no nihongo बुक का चैप्टर नंबर 9 के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो चैप्टर नंबर 9 में आज क्या पैटर्न्स हैं, आज हम क्या सीखने जा रहे हैं, तो चलिए चलते हैं सीधे अपनी वीडियो की तरफ और देखते हैं आज हम क्या सीखेंगे इन पैटर्न्स के थ्रू। तो दाइक्यू का ग्रामर चैप्टर 9। तो आज के जो इस चैप्टर में स्पेशली हम एक एक और अलग हटके चीज़ सीखने वाले हैं, वो है आपका गा पार्टिकल। अभी तक आपने स्टार्टिंग में वा पार्टिकल सीखा था, देन ओ पार्टिकल सीखा था। बेसिकली मैं बताऊं, जापानीज़ में, जापानीज़ लैंग्वेज में तीन पार्टिकल्स का रोल मेन होता है जो सबसे ज़्यादा यूज़ होते हैं, जैसे कि वा, ओ एंड गा। गा वैसे बहुत बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं होता, मेन वा और ओ बहुत ज़्यादा होते हैं। गा उसके बाद थर्ड नंबर पे है। तो गा का यूज़ हम कहाँ करेंगे? गा का यूज़ बताने से पहले मैं आपको दो वर्ड्स इंट्रोड्यूस करा देना चाहता हूँ, वो है जिदोशी एंड तादोशी, यानी कि इंग्लिश में हम ट्रांसिटिव और इंट्रांसिटिव वर्ब्स बोलते हैं। पीछे एक वीडियो मैंने अभी आप कुछ दिनों पहले आपको बताया था जिदोशी एंड तादोशी के बारे में। तो आज की इस वीडियो में मैं क्यों जिदोशी तादोशी क्यों ऐड कर रहा हूँ, क्योंकि उसका लेना देना इससे है। जिदोशी आज हम सीख रहे हैं वो जिदोशी है, जिदोशी से रिलेटेड है इसलिए। लेकिन डिटेल में आपको नहीं बताऊँगा, क्योंकि अगर मैंने आपको आज की इस वीडियो में जिदोशी और तादोशी बता दिया आप बहुत गंदे वाले कंफ्यूज हो जाओगे, और अभी वैसे ज़रूरत भी नहीं है। तो नेक्स्ट अपकमिंग भी जो वीडियोज़ हैं इस, इसके ऊपर एक पूरा चैप्टर बना हुआ है, तब मैं आपको समझाऊंगा कि जिदोशी तादोशी क्या होता है। बट जस्ट फॉर नॉलेज आपको ये पता होना चाहिए जो गा होता है वो ज़्यादातर जो है जिदोशी के साथ लगता है, इसलिए मैंने आपको ये बताया। चलते हैं सीधे अपने आज के इस टॉपिक की तरफ। तो सबसे पहला जो इसमें वन पैटर्न है वो है Noun ga arimasu wakarimasu, Noun ga suki desu, kirai desu, jouzu desu and heta desu. इनके मतलब क्या है पहले ये समझ लेते हैं। देखो, Noun के साथ गा पार्टिकल लगेगा और हमेशा arimasu wakarimasu, यानी कि ये दो वर्ब जो है arimasu और wakarimasu, जब भी आप कोई सेंटेंस में इनको यूज़ करना चाहते हो ना तो हमेशा ध्यान रखना वह गा पार्टिकल आएगा इससे पहले, ओ पार्टिकल कभी नहीं आएगा। ये आप अपने दिमाग में अच्छे से बिठा लें, आप इसे अच्छे से कैसे भी करके याद कर लें, इनके साथ कभी भी ओ मत लगाना भूल के भी। अब इसके बाद नीचे जो चल रही है आपकी ski this, kirai this, jouzu this, heta this, ये जितने भी वर्ड हैं, ठीक है, तो इनके साथ हमेशा गा पार्टिकल लगता है, ये चीज़ भी आप ध्यान रखना। कैसे लगता है एग्जाम्पल देखते हैं। सबसे पहले मैं आपको उनका मतलब बताऊँ। सुकी दिस यानी कि लाइक, kirai desu dislike, jouzu desu expert, good at and heta desu poor at, यानी किसी चीज़ में अच्छा होना, किसी चीज़ में ख़राब होना। तो स्टार्ट करते हैं पहला सेंटेंस, वाताशी वा आनिमे गा सुकी दिस, यानी कि मुझे जो है वो आनिमे देखना पसंद है या आनिमे पसंद है, मैं ये कहना चाहता हूँ। तो वाताशी वा आनिमे गा सुकी दिस, ठीक है। तो इससे आप बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं, बहुत सारे सेंटेंस बना सकते हैं। आप किसी के लिए बोलना चाहें कि मैं उसे पसंद करता हूँ या मुझे वो अच्छा लगता है, तो उस केस में भी आप ये सेंटेंस यूज़ कर सकते हो, ठीक है। दूसरा, मीनासामा वा nihongo ga wakarimasu, मिन्ना सामा वा nihongo ga wakarimasu, यानी आप सभी लोग जापानीज़ जानते हैं। समझ में आई चीज़? तो गा wakarimasu, गा wakarimasu, ga arimasu, ये पूरा सेट है, ये इन्हीं के साथ चलते हैं। ओ wakarimasu या ओ arimasu ये कभी आपने ना ही तो सुना होगा, ना देखा होगा, ना कभी देखोगे, क्योंकि ये पहले से फिक्स है ग्रामेटिकली, तो आपको इसी तरीके से करनी है। तीसरा सेंटेंस देखते हैं, रमेश सान वा कबान गा arimasu, यानी कि रमेश सान हैज़ अ बैग, रमेश सान के पास एक बैग है, ठीक है। तो ये बता रहे हैं हम तीसरे सेंटेंस के अंदर। फोर्थ सेंटेंस है संतोष सान वा एगो गा jouzu desu, यानी जो संतोष सान है वो he is a good at English, या मैं कह लूँ कि वो बहुत अच्छे हैं इंग्लिश में, उन्हें इंग्लिश बहुत अच्छी आती है। तो इस तरीके से आप बोल सकते हैं। अब जो मैंने एग्जाम्पल नहीं दिए आपको, हेता देस हो गया जैसे कि एंड किराए देस, तो ये आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। जैसे कि मैं कहूँ कि मुझे कोई चीज़ पसंद नहीं है, फॉर एग्जांपल मैं कहूँ मुझे क्या चीज़ पसंद नहीं है, आ, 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 कुछ भी चीज़ ले लो। जैसे मैं कहूँ कि मुझे बीरू यानी कि जो ड्रिंक है वो मुझे पसंद नहीं है, तो वाताशी वा बीरू गा किराई देस, ठीक है, डिसलाइक। एंड हेता देस पुअर के केस में कहूँ, जैसे मैं कहूँ कि मैं मुझे म्यूज़िक जो है बिल्कुल भी म्यूज़िक के केस में बिल्कुल मैं पुअर हूँ, तो वाताशी वा ओंगाकू गा हेता नान देस, कुछ इस तरीके से बोल सकते हैं, I am poor at music, ठीक है। तो इस तरीके से एग्जाम्पल्स तो बहुत सारे हैं, अब वो आपके ऊपर है आप कैसे उन्हें बनाना चाहें। तो मेरे हिसाब से बहुत सिंपल पैटर्न है, कुछ भी ऐसी ज़रूरत ही नहीं कि आप स्ट्रेस लें अपने दिमाग पे, बहुत ईजी पैटर्न है, ठीक है। थोड़ा डिफरेंट है, अभी तक जो हमने सीखा उससे डिफरेंट है। तो इसके बाद फिर नेक्स्ट है आपका सेकंड, यहाँ देखें दोनों फिर नाउन। अभी जस्ट तो अभी जस्ट इससे पीछे एक वीडियो मैंने आपको डाली थी चैप्टर नंबर एट, उसमें मैंने आपको दोनों का यूज़ बताया था, नाउन वन दोनों एंड then फिर नाउन और दिस. तो उसमें हम एक सेंटेंस पूछ रहे थे कि जयपुर किस टाइप की, किस प्रकार की सिटी है, ये बताया था। अब डायरेक्ट यहाँ पर यहाँ पर हम जो है वो दोनों यानी कि किस टाइप की चीज़ से हम स्टार्ट कर सकते हैं इन वाले वर्ड्स को लेकर के, ठीक है। तो जैसे मैं कहूँ दोन्ना ओंगाकू गा सुकी देसु का, what kind of music do you like, किस टाइप का म्यूज़िक आप पसंद करते हैं, ठीक है। आपका आंसर कुछ भी हो सकता है, रात रातीन लैटिन अमेरिका का म्यूज़िक आपको पसंद है, या रेनाई सॉन्ग, रेनाई ओंगाकू भी बोलते हैं, रेनाई उता यानी कि इसे रोमांटिक सॉन्ग्स भी बोलते हैं हम। तो इस तरीके से आप जो है यूज़ कर सकते हैं, इस तरीके से आप सेंटेंस बना सकते हैं कि दोनों ओंगाकू का सुकी देसु का, उसका आंसर आपका कुछ भी हो सकता है कि आपको किस टाइप के सॉन्ग पसंद है, तो वो आप वहाँ पे लगा सकते हैं, जाजू ओंगाकू गा सुकी देसु, या फिर आ, जो है पॉप पॉप ओंगाकू गा सुकी देसु, ऊता का सुकी देसु। तो ये चीज़ आप इस तरीके से इसका आंसर देंगे, राइट। तो मेरे हिसाब से इसमें आपको कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए, क्योंकि दोनों मैंने बहुत अच्छे से आपको एक्सप्लेन किया था, और दोनों इसमें हम डायरेक्ट what kind of से अब स्टार्ट कर सकते हैं, इससे स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो बहुत सिंपल सा सेंटेंस में आपको बनाने में कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी।
आप जैसे आप किसी से पूछते हो आप पीने में क्या पसंद करेंगे या किस टाइप की ड्रिंक आप पसंद करते हैं पीने में, तो donna नोमी मोनो गा suki desu का, तो इस तरीके से हम पूछ सकते हैं ये सब कंफर्म करने के लिए। इसके बाद चलते हैं हम थर्ड, ये वाला पोर्शन थोड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सारी की सारी एडवर्ब्स हैं। एडवर्ब्स यानी कि आप जैसे कि, किसी भी क्रिया को जो सिंपली बोले हम हिंदी में, क्रिया की विशेषता जो बताता है, ठीक है। आप जो भी एक्ट कर रहे हो वो किस क्वांटिटी में कर रहे हो, किस अमाउंट में कर रहे हो, ये बताना ये एडवर्ब का काम होता है। तो एडवर्ब्स में हम सीख रहे हैं, तो यहाँ पर थोड़ा ध्यान देने की ज़रूरत है। तो आप बुक में देखेंगे वहाँ पर आपको एक नीचे टेबल दी गई है और आपको समझाया गया है, बट जो मैं समझा रहा हूँ इसको देखने के बाद आपको बिल्कुल भी डाउट नहीं रहेगा। सबसे पहले योकू, फिर दाईताई, ताकसान, स्कोशी, अमारी एंड जेनजेन। इनके मतलब क्या होते हैं वो भी मैं आपको बता रहा हूँ, वैसे वोकैब में है। सबसे पहले योकू का मतलब होता है वेरी, ये ध्यान रखना योकू ये डिग्री है। डिग्री मीन्स आपको पता ही है, डिग्री एक अलग होता है, अमाउंट एक अलग होता है। तो ये आप एक डिग्री कह सकते हो, डिग्री के केस में ये वेरी है यानी बहुत। फिर दाई ताई का मतलब है मोस्टली, अधिकांश तौर पे आप कह सकते हो, ठीक है, ये भी डिग्री है। लेकिन ताकसान जो है ना वो है a lot of many, much के के केस में है, ये अमाउंट के लिए शो होता है। तो यहाँ पे कन्फ्यूजन जो होगा वो आपके लिए ताकसान और योकू में होगा। तो ये दोनों एक दूसरे से पोल अपार्ट हैं। योकू जो होता है वो आपका डिग्री के लिए है एंड जो ताकसान है वो आपका अमाउंट, यानी कि अमाउंट कह सकते हो आप, जिस चीज़ को गिन कर, गिन सकते हो, काउंट कर सकते हो एक तरीके से मैं बोलूँगा, ठीक है। एंड डिग्री जो होगी वो ऐसी होती है इसका आप काउंट ही नहीं कर सकते, नॉन काउंटेबल होता है, ठीक है। उसके बाद आता है स्कोशी, लिटिल, थोड़ा, ये भी डिग्री है। एंड अमारी का मतलब होता है, मैंने कहा था आपसे ज़्यादा अच्छा नहीं, not so well, ये लिखा हुआ है। एंड जैन जैन होता है बिल्कुल भी नहीं, not at all. अब एक सबसे अच्छी चीज़, जेन जेन और अमारी, इन दोनों के साथ में जब भी आप कोई सेंटेंस बनाते हैं ना तो हमेशा सेंटेंस आपका नेगेटिव में ही बनेगा, पॉजिटिव में कभी नहीं बनेगा। ये भी चीज़ आप अच्छे से ध्यान रख लें। अब देखते हैं इनके एग्जाम्पल। ये सारे एग्जाम्पल मैंने बहुत सिंपल लिए ताकि आपको बहुत ईजी समझ में आ जाए। वाताशी वा हिंदी गो गा योकु wakarimasu, मैं हिंदी लैंग्वेज बहुत अच्छे से जानता हूँ, मुझे बहुत अच्छे से हिंदी आती है, ठीक है, ये मैंने इसमें कहा। योकु wakarimasu, तो यहाँ पे मैंने डिग्री को शो किया, बहुत अच्छे से आती है। वाताशी वा nihongo ga daitai wakarimasu, मैं जापानीज़ जो है ना वो mostly most of the Japanese जो है वो मैं समझ लेता हूँ। मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि मुझे बहुत अच्छे से आती है, बट समझ लेता हूँ। तो यहाँ पर जो रेशियो है ना वो सिक्सटी टू एट्टी परसेंट वाला रेशियो है कि सिक्सटी टू एट्टी परसेंट लगभग समझ जाता हूँ मैं जापानीज़ में क्या है। फिर है वाताशी वा ताकसान होन गा arimasu. अब योकू और ताकसान में डिफरेंस आप खुद ही देख रहे होगे। मेरे पास बहुत सारी बहुत सारी मात्रा में अलॉट ऑफ क्या है, बुक्स हैं। ताकसान होन गा arimasu, तो यहाँ पर काउंटेबल का सेंस था जो मैंने इस तरीके से बताया। फोर्थ, वाताशी वा एगो गा सुकोशी wakarimasu, मैं जो इंग्लिश है वो थोड़ी जानता हूँ। लिटिल का मतलब क्या होता है, थोड़ी, ठीक है। स्कोशी, अब ये लिटिल कौन सा होता है, आप ये कह सकते हो थोड़ी किस टाइप की थोड़ी, ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट या फोर्टी परसेंट भी आप कह सकते हो, मुझे इतनी इंग्लिश आती है। तो वाताशी वा एगो का स्कोशी wakarimasu, मैं थोड़ी सी इंग्लिश जानता हूँ, राइट। वाताशी वा nihongo ga amari wakarimasen, मैं जो है जापानीज़ जो है आ, ना के बराबर जानता हूँ, अमारी वकारीमासन मतलब बहुत अच्छा नहीं जानता, बहुत अच्छे से मुझे नहीं आती, हल्की फुल्की समझ लेता हूँ, ठीक है। तो ये यहाँ पर अमारी का सेंस ये हो गया। ये मैंने सेम अमारी आपको लास्ट वीडियो में बताया था, तो सेम वही सेंस है इसका, ठीक है। बट जब आपको मुझे बिल्कुल ही नहीं आती, जैसे कि स्पेन स्पेन लैंग्वेज है, आप ना आप जानते शायद ना मैं जानता, तो मैं कहूँ वाताशिवा स्पेंगो का जेन जेन वकारीमासेन, बिल्कुल नहीं आती मुझे स्पेंगो भाई, मैं एक शब्द नहीं जानता स्पेंगो का, यानी स्पेनिश लैंग्वेज का मैं एक वर्ड नहीं जानता। तो इस तरीके से हम इन एडवर्ब्स को यूज़ करते हैं अपने सेंटेंस के साथ। तो I hope ये जितना मैंने आपको समझा है इसमें आपको कोई भी डाउट नहीं रहा होगा, और अगर फिर भी आपको कोई डाउट है तो आप बिल्कुल बेधड़क पूछ सकते हैं मुझसे, मैंने आपको पूरी छूट दे रखी है, पूरी अथॉरिटी दे, दे रखी है कि आप कभी मुझसे कुछ भी पूछ सकते हैं। तो चलिए इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट पैटर्न पे और देखते हैं जो लास्ट दो पैटर्न बचे हैं वो किस तरीके से यूज़ होंगे। ये चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, नेक्स्ट पैटर्न पे, जो कि है फोर्थ नंबर का जो टॉपिक है, पैटर्न है। इसमें एस वन कारा एस टू, ये सेंटेंस वन है, कारा एस सेंटेंस टू। देखो एक्चुअली क्या होता है, अब आप जो पैटर्न सीख रहे हैं ना वो रीज़न बताने वाला पैटर्न सीख रहे हैं। कारा बेसिकली यूज़ होता है कि कोई रीज़न बताने के लिए कि ये चीज़ है इस वजह से ये चीज़ नहीं है, या ऐसा है इस वजह से ऐसा है, ठीक है। इसको हम बहुत अच्छे से आपको एग्जाम्पल दे पाऊँगा। जैसे मैं कहूँ, यहाँ पे भी दे रखा है मैंने आपको कि मेरे पास टाइम नहीं है, फॉर एग्जाम्पल अपने ऊपर ही ले लेता हूँ, मेरे पास टाइम नहीं है इसलिए मैं आपको ज़्यादा वीडियो नहीं दे पा रहा हूँ, ठीक है, मैं आपको ज़्यादा नहीं पढ़ा पा रहा हूँ, ये मेरा जेन्युइन रीज़न है। आप में से बहुत से लोगों को कंप्लेंट रहता है कि सेंसे एन फाइव का एग्ज़ाम बहुत जल्दी है, दिसंबर में एग्ज़ाम है, आप वीडियो जल्दी जल्दी डालो। तो प्रॉब्लम ये है कि मैं क्यों नहीं कर पाता, उसका रीज़न यही है कि मेरे पास थोड़ा टाइम का शॉर्टेज है कि जॉब के साथ मैं आपको इतनी जल्दी नहीं करा सकता क्योंकि मुझे अपना काम भी देखना है, अपना फिर आपके लिए भी तैयारी करनी है, पूरे वीक काम करता हूँ तब जाके आपके लिए दो वीडियो दे पाता हूँ वीकेंड पे। तो मेरे पास प्रॉब्लम है, रीज़न है, जिकान का अरिमासेन कारा मीना सामानी ओशिएमासेन, मतलब मैं आपको ज़्यादा नहीं पढ़ा पाता या मैं आपको पढ़ा नहीं पाता, तो ये मेरा रीज़न हो गया। इसी तरीके से इसका फर्स्ट आप एग्जांपल देखेंगे, जिकान का अरिमासेन कारा आसा गोहानो तावेमासेन, क्योंकि टाइम नहीं है इसलिए मैं ब्रेकफास्ट, सुबह का जो ब्रेकफास्ट है, जो ब्रेकफास्ट है वो मैं नहीं कर रहा या नहीं करता, ये इसका मतलब है, ठीक है।
टेनिस का किराई देसु कारा। अब देखो कुछ भी रीज़न हो सकता है, ऐसा नहीं है कि नेगेटिव है तो नेगेटिव का ही रीज़न होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए रीज़न तो पॉजिटिव रीज़न का भी आप पॉजिटिव सेंटेंस बता सकते हो। जैसे मैं कहूँ क्यों हुआ जिकान ga arimasu kara, आज मेरे पास टाइम है इसलिए दोको एमो इकिमास, कहीं पर भी मैं जा सकता हूँ क्योंकि आज मेरे पास टाइम है। और अगर नहीं है क्योंकि जिकान ga arimasen kara doko emo ikimasen. Negative reason दोगे तो नेगेटिव इसका आंसर आएगा, पॉजिटिव रीज़न दोगे तो पॉजिटिव इसका आंसर आएगा। इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना। टेनिस का किराई देसु कारा, क्योंकि मुझे टेनिस जो है वो अच्छा नहीं लगता, I dislike the tennis, that is why, which is why I don't play. zenzen shimasen, मैं उसे नहीं खेलता। ये इसका आंसर हो गया। फिफ्थ है, जो फिफ्थ पैटर्न है वो है दोशते। ये दोशते बहुत ज़्यादा यूज़ होता है जब आप जापानीज सीखते हैं, स्टार्ट करते हैं ना, स्टार्टिंग बोलना स्टार्ट करते हैं तो दोशते दोशते दोशते, ये वाई है डबल एच फैमिली वर्ड, तो बहुत ज़्यादा दोशते निकलता है। किसी से आप <laughs> जापानीज़ में अगर आपको किसी से बात करनी है तो सिंपल है, वो कुछ भी बात कह रहा है तो आपने बात करनी स्टार्ट करी, किसी ने कुछ बताया आपको बात रीज़न, तो दोशते, उसका आप रीज़न पूछ सकते हो। अगर वो कोई रीज़न बता रहा है कि भाई मुझे आज जल्दी जाना है, ये करना है, तो क्यों जाना है, तो इस तरीके से आप doushite pattern use करेंगे। वाई का इसका सिमिलर मीन है हिंदी में, यानी कि वाई क्यों। तो देखिए सबसे पहला इसका पैटर्न एग्जाम्पल, दोस्ते निहोन ए nihongo बेंक्यो शिमासु का। मेरा सवाल आपसे है कि आप जापानीज़ क्यों पढ़ते हो, दोस्ते nihongo बेंक्यो शिमासु का। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स आप में से सबसे जितने भी अधिक स्टूडेंट हैं वो ज़्यादातर जवाब ये देंगे शिगोतो सुरुता में। तो भाई बिल्कुल मत देना ऐसा जवाब, अभी दे सकते हो, बट अगर आपसे किसी इंटरव्यू में पूछ लिया जाए कि दोस्ते बैंक nihongo बेंक्यो शिमाशिता का, तो गलती से ही मत बोल देना कि भाई मैंने पैसे कमाने के लिए जापानीज़ सीखी है या फिर मैंने जो है जॉब के लिए जापानीज़ सीखी है, तो ऐसा रीज़न नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर जस्ट फॉर नॉलेज सीखने के लिए, लर्निंग पर्पज़ आप यूज़ कर सकते हो कि निहोन, जैसे मैंने यहाँ पर दूसरा वे लिखा है निहोन इकिताई देसु कारा, दोस्ते nihongo बेंक्यो शिमासु का, आप जापानीज़ क्यों पढ़ते हो, तो आप में से बहुत से लोग होंगे जो जापान जाना चाहते होंगे, शायद ये रीज़न हो सकता है। तो निहोन इकिताई देसु कारा, आप जापान जाना चाहते हो इसलिए आप जापानीज़ पढ़ते हो, ठीक है। सेकंड, दोस्त ऊँची कायरीमास का, तो आप घर क्यों जाते हो, या इस सेंटेंस में थोड़ी सी कमी है कि आज आप जल्दी क्यों जा रहे हो या छः बजे आप जल, घर क्यों जा रहे हो। तो मैं यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ दोस्ते रोकू रोकुजी नी ऊँची खायरीमास का, क्यों आप छः बजे घर जा रहे हो। तो रीज़न हो सकता है कि योजी ga arimasu kara, I have to do something, मेरा कुछ आ, काम है अर्जेंट, इस वजह से मुझे जाना है। तो ये रीज़न हो गया कि मेरा कुछ काम है अर्जेंट इसलिए मुझे जाना है। तो इस सेंटेंस को आप इस तरीके से भी लिख सकते हो, दोस्ते ऊँची खायरीमास का, आप घर क्यों जाते हो। तो ऐसा नहीं है भाई घर तो हर कोई जाएगा, बट इसको मैं करेक्ट ही कर देता हूँ वरना आपको लगेगा कि पता नहीं क्या बता दिया। दोस्ते ऊँची रोकुजीनी ऊँची खायरीमास का, दोस्ते रोकुजीनी सपोज़ मान लो मैं किसी ऑफिस में काम करता हूँ, आठ बजे मेरी शिफ्ट ओवर होती है, लेकिन आज मैं छः बजे जा रहा हूँ, तो मेरा फ्रेंड पूछ रहे दोस्ते रोकू जी नहीं ऊँची खारी मस्का, तो आज क्यों आप, जब मैं कुछ दिनों से जा रहा हूँ तो क्यों आप छः बजे जाते हो, चले जाते हो अपने घर, क्यों लौट जाते हो? तो योजी का arimasu kara, कुछ काम है इसलिए लौट जाता हूँ। समझ में आ रही चीज़? तो रीज़न होना चाहिए, रीज़न जब भी दोस्तें पूछ लिया जाए तो रीज़न आपको देना है। तो आज की इस वीडियो में मेरी तरफ से सिर्फ इतना ही था। I hope आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो जाते जाते वही कहूँगा, ला, लास्ट में वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। एंड इसके बाद अगर आपके कुछ भी क्वेश्चंस हैं जो आपको क्लियर नहीं हो रहे तो आप मुझे फील फ्री, आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके आप मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। वहाँ पर आप मुझे डायरेक्टली कोई भी सवाल पूछ सकते हैं कि किसी चीज़ में आप फंसें तो मैं आपको वहाँ पर आपको गाइड कर पाऊँगा। इसके अलावा इससे रिलेटेड वीडियो आपको जो पिछली वीडियोस देखनी है तो उसको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर जाकर प्रेस करके वहाँ से आप वीडियो देख सकते हैं। तो आज की वीडियो में मेरे सिर्फ इतना ही था। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep practicing, keep smiling, take care, bye bye.